हेलो एस्पिरेंट्स, कैसे हैं आप सब? तो मॉक टेस्ट की सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम मॉक टेस्ट सीरीज के अंदर कई सारे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। हमारे कई सारे वीडियोस जो हैं पहले भी पड़े हुए हैं, आप उन मॉक टेस्ट को देख सकते हैं। पर हमसे कई हमारे स्टूडेंट्स ने पूछा कि सर आप मॉक टेस्ट के जो क्वेश्चन हैं इनको ऐसा क्यों बना रहे हैं, ऐसा क्यों है कि इसके अंदर हिस्ट्री के भी क्वेश्चन हैं, ज्योग्राफी के भी है, साइंस के भी है। तो मेरा भैया उन सबको एक सजेशन ये हैगा कि अगर आप जो है आपको समझ में नहीं आ रहा कि क्वेश्चन ऐसे क्यों है, तो आपके पास दो चीजें हैं जिसको अगर आपने कर लिया तो आपको क्वेश्चन बड़े आसानी से समझ में आएगा। पहला कि आप सिलेबस को जरूर देखेंगे, हमारा सिलेबस क्या है जीटी का, ठीक है। तो सिलेबस का डिटेल्ड एनालिसिस जरूरी है, वो कि आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। और दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है previous year question. Previous year question से क्या होगा कि आप एनालिसिस कर पाएंगे कि आपका जो पेपर है वो किस आता है, उसके अंदर कैसे क्वेश्चंस होते हैं, क्या क्या फील्ड्स आपको पढ़नी पड़ेंगी। तो अगर आपने इन दोनों का एनालिसिस कर लिया है तो मॉक टेस्ट से आपको भरपूर फायदा मिलेगा। पर अगर आपने नहीं किया है तो मैंने आप सबको एक एडवाइस होगी कि पहले जा करके आप मॉक टेस्ट जरूर देखें और उस मॉक टेस्ट से पहले पीवाईक्यूज को देखें और पीवाईक्यूज से पहले सिलेबस को देखें। इन चीजों को आप जरूर देखें, जिसकी वजह से क्या होगा कि आपको एक मॉक टेस्ट में लगाने का जो और मजा है वो बढ़ जाएगा। तो ऐसे मैंने कई सारी मॉक टेस्ट की सीरीज चलाई हुई है, कई लोगों के कमेंट भी आ रहे हैं, वो आंसर भी करते हैं जो मैं क्वेश्चन पूछता हूं। तो मैं इस वीडियो के एंड में फिर आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछूंगा और उनके आंसर आपको इस कमेंट सेक्शन में डालने पड़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को बिना देर किए हुए पहले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है इंडियन नेशनल कांग्रेस किस साल बनाया गया था? In which year Indian National Congress was founded. Simple सा क्वेश्चन है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस किस साल बनाया गया था। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस बनाया गया था आपका क्या 1857 में, 1885 में, 1905 में, 1920। अब यहाँ हमारे पास चार ईयर हैं, मैं चारों से रिलेटेड चार इंफॉर्मेशन दूंगा और हर इंफॉर्मेशन अपने आप में एक क्वेश्चन होगी। 1857 हम सबको पता है कि क्या कब हुआ था, रिवोल्ट ऑफ 1857, ठीक है ना, फर्स्ट रिवोल्ट ऑफ 1857 जिसे हम सीपॉय म्यूटिनी भी कहते हैं, ठीक है ना, सीपॉय म्यूटिनी भी कहते हैं। तो ये कांग्रेस से बनने के पहले की घटना थी, कांग्रेस से बनने की पहले की घटना थी, ठीक है। 1905 क्या हुआ था आपका, हुआ था बंगाल का पार्टीशन, बंगाल पार्टीशन, बंगाल पार्टीशन, ठीक है। बंगाल को दो हिस्सों में तोड़ा जा रहा था, ठीक है ना, ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल। और ये कब हुआ, 1905 के अंदर। 1920 के अंदर क्या हुआ था, non cooperation movement, non cooperation movement against Britishers, ठीक है ना। और इसी का एंड कब हुआ था, इसी का एंड हुआ था 1922 में बाय चौरी चौरा कांड, ठीक है ना। जब चौरी चौरा कांड हुआ तो गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को वापस ले लिया। सर चौरी चौरा कहाँ है, तो चौरी चौरा है आपका गोरखपुर के पास, ठीक है ना, गोरखपुर के पास एक गांव है। तो ये तीनों आंसर तो नहीं है। तो कांग्रेस कब बना था, कांग्रेस बना था आपका 1885 में। और कौन था वाइसरॉय, लॉर्ड डफरिन। ये सिंपल सा क्वेश्चन है जो पेपर में कई बार आता है। Who was the viceroy of India when, who was the viceroy of India when Indian National Congress was formed. जब इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी थी तो कौन था आपका वाइसरॉय ऑफ इंडिया, वो था लॉर्ड डफरिन। और इसको कांग्रेस को बनाने में एक सिविल सर्वेंट थे, उन्होंने हेल्प की थी, उनका नाम था ए ओ ह्यूम, चलो, तो इस क्वेश्चन को याद रखना कि कब, बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस कब बनी थी। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी थी 1885 में। मैंने आपको चारों ऑप्शन डेट से रिलेटेड भी सारी चीजें बता दी। 1857 में रिवोल्ट ऑफ 1857 या फिर सिपाही म्यूटनी हुआ था, 1905 में बंगाल मूवमेंट हुआ था, बंगाल का पार्टीशन हुआ था, और उस पार्टीशन को करवाया किसने था? लॉर्ड कर्जन ने। यह भी लिख लेना आप, किसने करवाया था? लॉर्ड कर्जन ने। तो जहां आपने लिखा होगा कि बंगाल का पार्टीशन हुआ था, उसके आगे लिख लीजिए कि किसने करवाया था, लॉर्ड कर्जन ने करवाया था। 1920 में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ था और चौरी चौरा कांड जो कि 1922 में हुआ था, उसके बाद गांधी जी ने इस मूवमेंट को खत्म कर दिया था। तो इसका सही आंसर क्या है? Option number B. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number 2, the doctrine of divide and rule was employed by the Britishers in India, ठीक है ना। तो इंडिया के अंदर ब्रिटिशर्स ने डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी क्यों अपनाई थी? ठीक है, इंडिया के अंदर ब्रिटिशर्स ने डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी क्यों अपनाई थी? जल्दी से ऑप्शन पढ़ते हैं। ऑप्शन पहला यह है क्योंकि वो डिफरेंट कम्युनिटीज के अंदर यूनिटी प्रमोट करना चाहते थे। अरे बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल प्रमोट नहीं करना चाहते थे, तो यूनिटी वाला तो आंसर बिल्कुल ही नहीं हो सकता, ठीक है ना। Exploit existing social and religious differences, मतलब सोसाइटी के अंदर जो पहले से ही सामाजिक और आर्थिक, ठीक है ना, और धार्मिक जो विभिन्नताएं थी, ठीक है ना, जो भी मतभेद थे, या अगर इंग्लिश में ही बोला जाए जो भी डिफरेंसेस थे in social religious and economic differences, उनको और बढ़ाया, ठीक है ना, उनको और बढ़ाने की कोशिश की। तो ये आंसर हमें फिर भी ठीक लगता है क्योंकि इसकी वजह से क्या होगा, एक ऐसी खाई बनेगी रिलीजियस ग्रुप्स के बीच में जो कि मुश्किल होगा भरना। तो यहाँ पे ये ऑप्शन थोड़ा ठीक लग रहा है क्योंकि वो चाहते थे कि कोई भी कम्युनिटी एक साथ ना हो जाए और ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट लड़े, ठीक है। तो इसलिए वो चाहते थे कि ये लोग आपस में लड़ते रहे और अगर आपस में लड़ेंगे तो कोई हमसे एक सीधे एक साथ नहीं लड़ सकता। तो चलो ये ऑप्शन ठीक लग रहा है, इसको मार्क कर लेते हैं। Encourage participation in democratic elections, मतलब ब्रिटिशर्स ये कभी चाह सकते हैं कि आप डेमोक्रेटिक इलेक्शंस मतलब इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करें, इसीलिए वो डिवाइड एंड रूल लेकर के आए थे। वो तो कभी चाहेंगे ही नहीं, वो तो वोटिंग राइट आपसे छीनना चाहेंगे कि वो चाहेंगे हमेशा उनका अधिकार हो, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। फेलिसिटेट इकोनॉमिक डेवलपमेंट, भाई क्यों करेंगे इकोनॉमिक डेवलपमेंट वो दूसरे दूसरे रीजन का, वो तो सिर्फ इकोनॉमिक एक्सप्लॉइटेशन करना जानते थे, जिससे वो सामान यहाँ से खरीदते थे कम दाम पे और अपने यहाँ बेचते थे महंगे दाम पे, ठीक है। तो वो मतलब बेसिकली क्या है कि ये इनमें से कोई आंसर नहीं होगा, आंसर अपने आप समझ में पढ़ के लग रहा है क्या, exploit existing social and religious differences. तो सोसाइटी के अंदर जो मौजूद आपके सामाजिक और धार्मिक विभिन्नताएं थी, मतभेद थे, उनको और वो खाई को बड़ा करना चाहते थे, जिससे कि सब लोग एक साथ मिल करके ना आ जाएं और ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट जो है रिवोल्ट करने लगे। तो इसका ऑप्शन क्या है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question number 3।
रॉलेट एक्ट, ठीक है ना, Rowlatt Act of 1919 authorise the detention of political prisoners without trial. यहाँ ठीक है ना, यहाँ पे लिखा है पॉलिटिकल प्रिजनर्स, राजनैतिक, ठीक है ना, ठीक है ना, राजनैतिक जो लोग थे उनको जेल में डाला जा रहा था आपका रॉलेट एक्ट के अंदर। तो चलो यहाँ से थोड़ा समझ में आता है कि रॉलेट एक्ट 1919 के अंदर क्या हुआ था, जो भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स थे, जो ठीक है ना, राजनैतिक जो लोग थे, पॉलिटिकल लीडर्स जो थे, उनको क्या कर सकते थे, उनको विदाउट ट्रायल डाला जा सकता था कोर्ट के अंदर फॉर दो साल। और जिनको भी वो पकड़ के कोर्ट के अंदर डालेंगे, ना ही उनको वकील मिलेगा, ना ही उनको कोर्ट में जाने का मौका मिलेगा, वो सिर्फ और सिर्फ सीधे जेल में बंद हो जाएंगे। तो इसकी वजह से इसका आउटकम क्या था, ये पूछा गया क्वेश्चन के अंदर। क्या नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ, तो मैं यहाँ ईयर भी लिख देता हूँ, 1920 में हुआ non cooperation movement. Civil disobedience movement हुआ, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हुआ 1930 में। अब आप जल्दी से सोच के बताइए कि 1919 में आया क्या, 1919 में आया हमारा रॉलेट एक्ट, क्या उसका इंपैक्ट 11 साल बाद हो सकता है, या फिर उसका इंपैक्ट विद इन वन ईयर हो सकता है, विद इन टू ईयर हो सकता है, पर 11 साल बाद उसका कोई इंपैक्ट होगा तो ये तो थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। उसके बाद quit India movement, quit India movement आया 1942 में, सेम लॉजिक लगाओ, 1919 का एक्ट है, 1942 में क्या इंपैक्ट होगा इसका, नहीं। जलियांवाला बाग मैसेकर कब हुआ, तो इसकी डेट भी इंपॉर्टेंट है, थर्टींथ अप्रैल 1919। चलो तो एक ऑप्शन हमें ये दिख रहा है क्विट नॉन कॉपरेशन 1920 में हुआ था और थर्टीन अप्रैल 1919 को ये हुआ था, तो इसका सही जवाब क्या है, जलियांवाला बाग मैसेकर। मैं सिर्फ क्वेश्चन ही नहीं सॉल्व कर रहा, मैं आपको ये भी बता रहा हूं कि कैसे आप ऑप्शन से भी सोच सकते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा। पेपर के समय यही सारी चीजें इस मॉक से सीखिए, क्वेश्चन और आंसर तो सीखिए, नॉलेज तो बढ़ाइए, पर यह भी देखिए कि कैसे आप एमसीक्यू को सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि आपके पेपर में भी एमसीक्यूज ही आएंगे। तो अगर हो सकता है आपको क्वेश्चन का आंसर ना आ रहा हो, पर आपके ऑप्शंस ऐसे हो जो इजीली आपको एलिमिनेट कर दें और आपका सही आंसर मिल जाए। कुछ लोग होते हैं जो गेस करते हैं आंख बंद करके ए मार दो, बी मार दो, सी मार दो, डी मार दो, ए मार दो, कुछ भी मार देते हैं, तो उनके चांसेस बहुत ही ज्यादा होते हैं कि वो गलत ही हो सकते हैं। पर अगर आप एक लॉजिकल गेस ले सकते हैं, इंटेलेक्चुअल गेस ले सकते हैं, तो आपके आंसर सही हो सकते हैं। जैसे इसमें अगर मुझे पता चल जाता कि सिविल डिसोबीडियंस तो नहीं हो सकता क्योंकि 1930 का है और क्विट इंडिया मूवमेंट जो है 1942 का है, पर इंटेलिजेंस गेस के लिए भी आपको पढ़ना जरूर पड़ेगा, तभी आप रिलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो जलियांवाला बाग मैसेकर कब हुआ था? आपका हुआ था 1919 में। दो लोग थे, दो लोगों का अरेस्ट, इसमें लिखा है ना detention of political leaders without trial, तो दो ऐसे दो लोगों को पंजाब से अरेस्ट किया गया था। एक थे डॉक्टर सत्यपाल और एक थे सैफुद्दीन किचलू, इन दो लोगों को अरेस्ट कर लिया गया था और इनका अरेस्ट इसी के अंदर हुआ था। अब पंजाब में लगा था कोर्ट मार्शल रूल, मतलब कि एक बार में चार से ज्यादा लोग एक साथ इकट्ठा नहीं हो सकते, पर इनके अरेस्ट के अगेंस्ट कुछ लोग इकट्ठा हुए और वो कहाँ इकट्ठा हुए? जलियांवाला बाग के अंदर, और उस पर फिर जनरल डायर ने अंधाधुंध गोलियां चलवा दी। ठीक है, तो इसका मतलब रॉलेट एक्ट की वजह से प्रोटेस्ट हुआ जलियांवाला बाग में, और फिर क्या हुआ? जलियांवाला बाग मैसेकर। तो इसका आंसर क्या है? Option D. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, चलो नंबरिंग में थोड़ी सी दिक्कत हो गई है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है, मैं क्वेश्चन तो उतने ही रहेंगे पर हम इसका नंबरिंग थोड़ा सा देख लेते हैं। Quit India movement of 1942 was launched by, 1942 के समय क्विट इंडिया मूवमेंट किसने लॉन्च किया था? क्या वो भगत सिंह थे, क्या वो सुभाष चंद्र बोस थे, क्या वो जवाहरलाल नेहरू थे, क्या वो महात्मा गांधी थे? तो भगत सिंह का जो फांसी दे दी गई थी उनको 1931 में दे दी गई थी। Subhash Chandra Bose Germany, Singapore, Japan में थे उधर उधर, तो ये भी नहीं हो सकते। जवाहरलाल नेहरू से बड़े एक नेता एग्जिस्ट कर रहे थे जिनकी सारी बातें मानी जा रही थी, और वो कौन थे? महात्मा गांधी। तो महात्मा गांधी ने क्या किया था? महात्मा गांधी ने एक मूवमेंट का कॉल दिया था, वो था क्विट इंडिया मूवमेंट, और एक कब दिया था? 1942। यहां से एक क्वेश्चन आपका सीधे ये भी पूछ सकते हैं कि in which year quit India movement was launched, in which year quit India movement was launch, ठीक है ना, in which year quit India movement was launch, तो quit quit India movement was launched in 1942। ध्यान रखिएगा, क्विट इंडिया मूवमेंट कब लॉन्च किया गया था? तो क्विट इंडिया मूवमेंट लॉन्च किया गया था 1942 के अंदर, और महात्मा गांधी ने इसको लॉन्च किया था, और क्या कॉल दिया था? डू और डाई, करो या मरो का नारा। एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि डू और डाई का जो स्लोगन था महात्मा गांधी ने कब दिया था? तो डू और डाई का स्लोगन महात्मा गांधी ने दिया था क्विट इंडिया मूवमेंट के अंदर। देखो एक ही से तीन चार सवाल बन सकते हैं। डू और डाई का नारा कब दिया था? तो दिया था आपका क्विट इंडिया मूवमेंट के अंदर। क्विट इंडिया मूवमेंट कब हुआ था? तो क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ था 1942 ने। तीसरा सवाल आपसे ये पूछा सकता है कि डू और डाई का नारा किसने दिया था? तो दिया था किसने? महात्मा गांधी ने स्लोगन दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The Quit India movement resulted in the arrest of many national leaders including, तो कह रहा है कि क्विट इंडिया मूवमेंट जब हुआ था तो कई सारे लीडर्स को अरेस्ट कर लिया गया था। क्या वो सी राजागोपालाचारी थे, क्या वो मौलाना आजाद थे, क्या वो जवाहरलाल नेहरू थे, या फिर वो सारे के सारे थे? तो सही जवाब क्या है? सारे के सारे। तो इनको भी अरेस्ट किया गया, इनको भी अरेस्ट किया गया, इनको भी अरेस्ट किया गया, और महात्मा गांधी को भी अरेस्ट किया गया। ठीक है, तो इसीलिए इसको बोलते हैं it was a leaderless movement. क्यों? क्योंकि महात्मा गांधी ने जैसे ही मूवमेंट के लिए कॉल किया, ठीक है, तो ब्रिटिशर्स ने क्या किया, ब्रिटिशर्स ने उनको अरेस्ट कर लिया। कुछ टाइम क्या कर लिया, अरेस्ट कर लिया। अब कोई भी बड़ा नेता जो था वो रहा ही नहीं, क्योंकि सारे के सारे बड़े नेता क्या हो गए, अरेस्ट हो गए। इसीलिए अक्सर ये बोला जाता है कि it was a leaderless movement. चलिए The white revolution in India focused on increasing the production of, ठीक है ना, व्हाइट रेवोल्यूशन, थोड़ा सा जूम कर देते हैं। व्हाइट रेवोल्यूशन जो है इंडिया में किस चीज के प्रोडक्शन के लिए फोकस किया गया था? क्या वो स्टील का प्रोडक्शन था, क्या वो फूड ग्रेन्स का था, क्या वो मिल्क का था, क्या वो कोल का था? तो जनरली कोई भी रेवोल्यूशन जो अगर आप पढ़ेंगे वो रेवोल्यूशन जो है उसका कलर डिसाइड होता है उस प्रोडक्ट से, ठीक है ना। अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे इन तीनों में व्हाइट क्या है, मिल्क। तो बेसिकली व्हाइट रेवोल्यूशन किसके लिए है, मिल्क प्रोडक्शन के लिए। और व्हाइट रेवोल्यूशन की वजह से इंडिया क्या है, India is the biggest producer of milk in the world, ठीक है ना। इंडिया क्या है, सबसे बड़ा मिल्क का प्रोड्यूसर है। और व्हाइट रेवोल्यूशन लाने वाला कौन था इंडिया के अंदर? तो व्हाइट रेवोल्यूशन इंडिया में लाने वाले थे डॉक्टर वर्गीस कुरियन, ध्यान रखिएगा, डॉक्टर वर्गीस कुरियन थे जो कि इंडिया के अंदर व्हाइट रेवोल्यूशन लेकर के आए थे। डॉक्टर वर्गीस कुरियन थे जो इंडिया के अंदर व्हाइट रेवोल्यूशन लेकर के आए थे और इनकी वजह से इंडिया जो है, इंडिया के अंदर मिल्क का प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हुआ और उसकी वजह से इंडिया इस समय नंबर वन मिल्क प्रोड्यूसर है। यहाँ पे देखो फूड ग्रेन्स, तो फूड ग्रेन्स किससे रिलेटेड है? तो फूड ग्रेन्स हमारा रिलेटेड है ग्रीन रेवोल्यूशन से। मैं लिख भी दे रहा हूँ ग्रीन कलर में, ग्रीन रेवोल्यूशन, ठीक है ना। यानी फूड फूड ग्रेन्स का मतलब क्या हो गया, एग्रीकल्चर, और एग्रीकल्चर के लिए जो कलर यूज किया गया वो क्या है, ग्रीन। और इंडिया में किसको इसको इसने फेमस किया, वो थे एम एस स्वामीनाथन। स्वामीनाथन इनको बोला जाता है father of green revolution in India, father of father of green revolution in India. India के अंदर ग्रीन रेवोल्यूशन लाने वाले कौन थे? वो थे एम एस स्वामीनाथन। और पूरे विश्व में लाने वाले कौन थे? वो थे नॉर्मन बोरलॉग। तो नॉर्मन बोरलॉग ने क्या किया था? नॉर्मन बोरलॉग ने ही नॉर्मन नॉर्मन बोरलॉग ने ही एम एस स्वामीनाथन की हेल्प की थी और इंडिया के अंदर क्या आया? ग्रीन रेवोल्यूशन। और विश्व में मतलब नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे कौन थे? वो थे Norman Borlaug, father of green revolution, ठीक है ना। और in father of green revolution in India कौन थे? M S Swaminathan. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The policy of liberalisation, privatisation and globalisation, ठीक है, the policy of liberalisation, privatisation and globalisation ये इंडिया में कब आई थी? क्या वो फिफ्टीज में आई थी, क्या वो सेवेंटीज में आई थी, क्या वो एटीज में आई थी, क्या वो नाइनटीन नाइनटीज में आई थी? ठीक है, चार ऑप्शन हमारे पास है। तो हमारी कब आई थी? 1991, यानी नाइनटीन नाइनटीज में आई थी पॉलिसी ऑफ एलपीजी रिफॉर्म्स, ठीक है ना, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन। आप सबसे मेरा क्वेश्चन ये है कि एलपीजी रिफॉर्म्स किस फाइनेंस मिनिस्टर ने सजेस्ट किए थे? मतलब who was the finance minister जिसने लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, ये एक इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के टर्म है जिसके अंदर अगर आप देखो ग्लोबलाइजेशन का मतलब होता है इंटरकनेक्टेडनेस मतलब इंटरकनेक्टिविटी। अब इसका मतलब ये होगा जैसे कि मैकडोनल्ड्स यूएसए में भी है, मैकडोनल्ड्स इंडिया में भी है, तो बाहर की कंट्रीज जो है, बाहर की कंट्रीज के जो प्रोडक्ट हैं या फिर फेमस इंडस्ट्रीज है वो इंडिया के अंदर भी आ सकती हैं। इंडिया के लोग अगर काम करने यूएसए के अंदर जा रहे हैं, गूगल के अंदर जा रहे हैं, माइक्रोसॉफ्ट के अंदर आ रहे हैं, तो it is because of interconnectedness. और यही क्या है, ग्लोबलाइजेशन। प्राइवेटाइजेशन का मतलब आप ऐसे समझ सकते हैं कि पहले एयरलाइंस के अंदर सिर्फ एयर इंडिया थी जो कि सरकारी आपकी प्लेन थी, अब उसके अंदर स्पाइस जेट भी आ गया, इंडिगो भी आ गया, अलग अलग प्राइवेट प्लेयर्स भी आ गए, यानी प्राइवेटाइजेशन मतलब क्या किया हमने, हमने अपनी इकोनॉमी को खोला जिससे कि बाहर की कंट्रीज भी इन्वेस्ट कर सकती हैं। तो ये क्या थे, एक तरह के रिफॉर्म्स थे, ठीक है, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स थे। और ये करने वाले एक फाइनेंस मिनिस्टर से आपको जल्दी से कमेंट करना है हमारे कमेंट सेक्शन के अंदर कि फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे जिन्होंने इस रिफॉर्म्स को आप सामने से पिच किया और उन, उनकी वजह से इकोनॉमिक जो है हमारा काफी ग्रोथ भी हुआ। आज के हमारे जो मॉक के क्वेश्चन है वो यहीं तक होंगे और इसके बाद मैं वापस से आपसे 10 क्वेश्चंस के साथ मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मॉक वीडियोस जरूर देखते रहें क्योंकि ये आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं। मेरे क्वेश्चन का जरूर आंसर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।